ऑफिस में काम करने के दौरान जो डेटा क्लीनिंग का अप्रोच होता है वो सबसे अहम रोल प्ले करता है। आपको डेटा क्लीनिंग करने की बहुत ही जरूरत होती है, क्योंकि आप कई बार CSV file, web based file आप कॉपी करते हैं और जब आप कॉपी करके excel सीट में पेस्ट करते हैं तो इंपॉर्टेंट डेटा के साथ-साथ हमारे पास कई सारे वाहियात डेटा भी आ जाते हैं, जिसमें से उन चीजों को मुझे नहीं रखना है। उसमें से मेन जो इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे कि मेरा ईमेल आईडी, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, ये एक्सट्रैक्ट करके मुझे अलग रखना है। तो आज के इस महाराज एग्जांपल में मैं आप लोगों के सामने रखता हूं एक डेटा है जिसमें से मुझे ईमेल आईडी को एक्सट्रैक्ट करना है, बट वो डेटा कैसा है, वो है ऐसा। आपके इंपॉर्टेंट डेटा को फॉर्मेटिंग या क्लीनिंग करने के दौरान आप लोगों को इस टाइप का डेटा सेट जरूर दिखता होगा, जिसमें काफी पेचीदा, अगर आप ध्यान दें इस डेटा को तो ये मिक्स डेटा हो रखा है और इस मिक्स डेटा में से मुझे सिर्फ और सिर्फ मेरे मतलब का, मेरे काम का है ईमेल आईडी। उसको अगर मैं अभी आप लोगों को एक्सट्रैक्ट करने के लिए बोलूं तो टेक्स्ट टू कॉलम हो नहीं सकता। देख लीजिए कितने बार आप टेक्स्ट टू कॉलम में स्पेस या हाइफन लगा के उसको एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करोगे। ऐसे सिचुएशन में मैं आप लोगों के सामने एक फॉर्मूला मेथड रख रहा हूं और इसको आप फॉलो करके ये एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। इसके और भी मेथड हो सकते हैं, आप लोगों को जरूर ट्राई करना है। मैं आप लोगों के सामने एक सॉल्यूशन रख रहा हूं, ये रहा आपके सामने। मैं यहां पे इसको एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करूंगा, फंक्शन यूज करूंगा मैं यहां पे मिड। इस टाइप का अप्रोच मैं ऑलरेडी लास्ट एग्जांपल में बता चुका हूं, उसी को फॉलो करते हुए मिड और सब्स्टिट्यूट के जरिए कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे। ये रहा फंक्शन मिड। अब मिड फंक्शन को क्या चाहिए? मिड फंक्शन को चाहिए टेक्स्ट। तो टेक्स्ट में मैं डायरेक्ट पास नहीं करके मैं यहां पे यूज करने जा रहा हूं सब्स्टिट्यूट। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं सब्स्टिट्यूट फंक्शन का काम क्या होता है, ये किसी एग्जिस्टिंग टेक्स्ट को बदल के कुछ नए में कन्वर्ट करने का काम करेगा। तो यहां पे अब उसको जरूरत है टेक्स्ट, तो टेक्स्ट कौन सा पास करेंगे हम? टेक्स्ट में काम करेंगे, पहले स्पेस के साथ एसोसिएट करेंगे इसको, इस सेल रेफरेंस को, स्पेस एंड, और ये जो मिक्स्ड डेटा है वो आपने ले लिया, कॉमा ओल्ड टेक्स्ट। अब इसमें से बदलना किसको है? स्पेस को, comma new text. New text में क्या चाहिए, मतलब उसकी जगह पे अब आप क्या रखना चाहते हैं, तो यहां जहां न्यू टेक्स्ट मांगा है यहां पे मैं पास करूंगा रिपीट। आपको याद आ रहा होगा लास्ट एग्जांपल में भी मैंने इसी टाइप का कुछ करने की कोशिश किया था, सेम है सॉल्यूशन, लास्ट में थोड़ा सा डिफर करेगा, वो आपके सामने मैं भी रख ही रहा हूं, ठीक है। तो यहां पास किया आपने रिपीट। अब इस रिपीट के अंदर किसको रिपीट कराना है, तो स्पेस को ही रिपीट कराना है, कॉमा नंबर ऑफ टाइम्स, कितने बार रिपीट कराना है, तो मैंने कोई कैरेक्टर ले लिया 255 टाइम्स मुझे रिपीट कराना है, ब्रैकेट बंद और एक और ब्रैकेट। ये मेरा काम खत्म हो गया किसका, ऐसे ये मेरा काम खत्म हो गया टेक्स्ट का, मतलब मिड को हमने टेक्स्ट पास कर दिया। अब आप पास कीजिए कॉमा। अब बात स्टार्ट नंबर की। मिड के केस में स्टार्ट नंबर का मतलब क्या होता है, from where you want to extract the data, और उसके बाद बात आती है नंबर ऑफ कैरेक्टर की। अभी हम किस पे हैं, अभी हम पहुंचे हैं स्टार्ट नंबर पे। तो कहां से मुझे एक्सट्रैक्ट करके लेके आना है, ऐसे सिचुएशन में अगर मैं यहां पे डेटा सेट में ढूंढूं तो एक है जो कि सब में कॉमन है, वो है आपका एट द रेट। अगर मैंने बेस लाइन एट द रेट को पकड़ लिया तो हमारा काम आसान हो जाएगा। तो यहां पे मैं फाइंड कर देना चाहता हूं, किसको, एट द रेट को। समझ रहा है, फाइंड आपने कर दिया एट द रेट को, कॉमा किसमें से, तो किसमें से मैं अगेन सीधे पास कर देंगे टेक्स्ट तो फिर दो स्टार्टिंग से गिनना शुरू करेगा, नहीं, आप यहां पे कीजिए विद इन टेक्स्ट में सब्सटीट्यूट। विद इन टेक्स्ट में मैंने सीधे ना लेके क्या लिया है, सब्सटीट्यूट पहले पास किया है। अब सब्सटीट्यूट को क्या चाहिए, टेक्स्ट। तो टेक्स्ट में मैं क्या करूंगा, यहां पे अगेन जैसे स्टार्टिंग में आपने ढूंढा था ये ऐसे स्पेस के साथ तब पास कर दीजिए, कॉमा। अब ओल्ड टेक्स्ट, टेक्स्ट तो आपने पास कर दिया, ओल्ड टेक्स्ट में किसे बदलना है तो स्पेस को बदलना है जैसे आपने स्टार्टिंग में किया है, comma new text again repeat, मैंने बोला था ना कॉमन है लास्ट एग्जांपल के जैसा, रिपीट टेक्स्ट, तो टेक्स्ट में क्या ले लेंगे, space, comma number of times again 255, bracket बंद, इसका हो गया एक ब्रैकेट और बंद और एक ब्रैकेट और बंद, ये हो गया हमारा स्टार्ट नंबर। और अगर मैं अभी यहां पे कॉमा लगा के नंबर ऑफ कैरेक्टर 255 ही पास कर दूं और बाहर तो ट्रिम चलाना पड़ेगा, और यहां पे मैं ट्रिम चला भी दूं तब भी एक बहुत बड़ी समस्या आने वाली है। ट्रिम चलाएंगे तभी तो उस स्पेस को हटाएगा। ट्रिम चला दूं तो ब्रैकेट बंद करके एंटर करने के बाद आउटपुट देखिए क्या आएगा, at the rate Yahoo dot co dot in. मतलब ये सिर्फ और सिर्फ क्या उठा लेगा, एट द रेट के बाद वाली चीजें। हमें एट द रेट से पहले वाली चीजें भी चाहिए इस स्पेस के बाद से, मतलब जहां पे स्पेस मिलेगा उसके बाद का अकरेंस हमें चाहिए होगा। ऐसे सिचुएशन में इससे गुजारा हमारा नहीं होगा। यहां पे हमें पास करना होगा जितने कैरेक्टर को आपने इधर से फाइंड किया था उतने ही अगर मैं पीछे से माइनस कर दूं तो मेरा काम कुछ हद तक आसान, बहुत हद तक आसान मिल गया, ठीक। और यहां पे अब इस तरीके से आ जाने के बाद अभी एक और समस्या, यहां पे 255 ही फिर क्यों रहेगा, ये 255 ये और 255 ये, कैरेक्टर डबल हो गया ना, तो कितना हो गया ये, ये हो गया आपका 510। हमारी बात 510, इसका डबल 255, चूंकि वो आपने उतना माइनस कर दिया है 510। और अब आपको दिखेगा संदीप सन्स 123, इस एट द रेट से पहले वाला टेक्स्ट स्पेस के बाद से, और जरा कॉपी कीजिए तो ये रहा आपके सामने। एक बार फिर से कर्सर यहां ऑल्ट टी यू एफ, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप इवेल्युएट कर करके देखिए कि ये फंक्शन इनसाइड कैसे एग्जीक्यूट हो रहा होगा। सबसे पहले उसने टेक्स्ट लिया और यहां देखिए सब्स्टिट्यूट चला है ना, इस तरीके का डेटा है इसके पास, रिपीट चलाया आपने, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे ये आउटपुट आ रहा है वो आपको चेक करना है, डिबग करना है खुद से और एग्जीक्यूट करा के तब रिजल्ट आपको शो कराना है। तो मैंने आप लोगों के सामने क्या रखा, ये जो फंक्शन का एग्जीक्यूशन रखा है ये डेटा क्लीनिंग में आपके बहुत काम आएगा, ठीक है। इस तरीके से कितना भी फंसा हुआ हो, बस email ID email ID को उठाना हो तो आप आराम से एक्सट्रैक्ट करके ला सकते हैं। तो आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि जो बिगिनर लर्नर हैं अभी उनके लिए ये excel Maharaj सीरीज नहीं है। पहले आपका काम है सारे कॉन्सेप्ट वहां से सीखिए, बेसिक excel के प्लेलिस्ट से कहानी स्टार्ट कीजिए, पहले उसे खत्म, उसके बाद और जो सीरीज है आपके step by step in sequence videos रखे गए हैं वहां से उनको फिनिश कीजिए। उसके बाद इंटरव्यू क्रैकर, लाइव इंटरव्यू और excel Maharaj, ये तीनों सीरीज को स्टेप बाय स्टेप अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए। बहुत सारे क्वेश्चन आप खुद कर पाएंगे। इसी उम्मीद के साथ कि बेसिक लेवल से क्रॉस करते हुए इंटरमीडिएट और एडवांस लर्नर बनते जा रहे हैं आप लोग और अपने लाइफ में एक कदम आगे और बढ़ते जा रहे हैं। अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी न किसी बेहतरीन कंटेंट और वो कंटेंट जो कि आपके लाइफ में वैल्यू ऐड करता ही करता होगा। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।